नमस्कार दोस्तों, AutoCAD के लेक्चर में आपका स्वागत है। चलिए आज हम लोग AutoCAD में नया कमांड सीखेंगे दोस्तों। ओपन कर लेते हैं फाइल को। तो दोस्तों आज का जो हमारा कमांड रहेगा इस मॉडलिंग में Revolve और स्वीप पे बेस्ड रहेगा। तो इसके मदद से आज हम लोग जो है एक कप का कंस्ट्रक्शन करेंगे दोस्तों। ठीक है, देखते हैं टी कप का। चलिए इसका व्यू हम लोग फ्रंट व्यू लेते हैं और मोड रियलिस्टिक कर लेते हैं। ठीक है, और एक लाइन को ड्रॉ करते हैं हम लोग यहाँ पे और तो मोड ऑन कर लेते हैं। इसका सपोज करते हैं फाइव और इधर कर लेते हैं सपोज वन पॉइंट एट कर लेते हैं, थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, एक मिनट टू कर लेते हैं। ठीक है, और एंटर मारते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा फिलेट प्रोवाइड कर लेते हैं। फिलेट का रेडियस देख लेते हैं कितना है, जीरो पॉइंट एट कर लेते हैं और सेलेक्ट करते हैं, सेलेक्ट करते हैं। ठीक है, ये फिलेट हो चुका है। ये कप का साइड का पोर्शन हो गया दोस्तों। ठीक है, एक हम स्प्लाइंस लेते हैं। अभी कप का हैंडल बना रहे हैं दोस्तों। ठीक है, तो मार लेते हैं और एक यहाँ पे सर्कल बना लेते हैं। चलिए हो चुका है यहाँ से। अब क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पे एक और स्ट्रेट लाइन ले लेते हैं और तो मोड ऑन करके एंटर मारते हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पे Revolve Command को सेलेक्ट करते हैं। ठीक है, अब पूछेगा कि कौन सा ऑब्जेक्ट Revolve करना चाहते हैं। ठीक है, उसको सेलेक्ट कीजिए और मोड में है surface और solid, तो ऐसा solid हम करेंगे कि ऐसा surface, तो ऐसा surface रखिए। चलिए ठीक है, देखते हैं। तो सेलेक्ट करते हैं सबसे पहले ये ऑब्जेक्ट, फिर ये और फिर ये, ये तीनों को लेते हैं। ठीक है, और एंटर मारते हैं। अब पूछेगा axis. ठीक है, तो axis का पहला पॉइंट ये लेते हैं हम लोग और दूसरा पॉइंट ये लेते हैं। देखिए अभी Revolve करने लगा, आपको एंगल डिफाइन करने के लिए पूछेगा। ठीक है, देखिए।
आपको एंगल देना पड़ेगा यहाँ पे। एंगल हम पूरा कंप्लीट Revolve करना है तो आप थ्री सिक्सटी देके एंटर मारिए। देखिए ये आपका पूरा कंप्लीट बन चुका है यहाँ पे। यहाँ तक क्लियर है दोस्तों। तो एक पार्ट मेरा बन चुका है। अब क्या करते हैं, दूसरा पार्ट, दूसरा यहाँ पे हैंडल बनाना है आपको, ठीक है। तो उसके लिए हम यहाँ पे Sweep Command का यूज़ करेंगे। स्वीप को सिलेक्ट करते हैं दोस्तों। मोड जो हम यहाँ पे सॉलिड रखेंगे, ऑब्जेक्ट टू शेप इसको सिलेक्ट करते हैं दोस्तों, एंटर मारते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे तीन है, अलाइनमेंट, बेस पॉइंट और स्केल ट्विस्ट, ठीक है। अलाइनमेंट पे देखिए क्या है, ये ऑब्जेक्ट जो अभी इस लाइन के अलोंग में है, आप इसको जब स्वीप कीजिएगा तो ऑटोमेटिक परपेंडिकुलर हो जाएगा। यस तो यस कर लीजिए। बेस पॉइंट डिफाइन करना, डिफाइन कर दीजिए यहाँ पे। सर्कल का बेस पॉइंट ये वाला रहेगा मेरा, ये वाला, ठीक है। स्केलिंग करना हमको नहीं है, ट्विस्टिंग भी नहीं करना, जरूरत नहीं है, ठीक है। अब बस पाथ को सेलेक्ट कर लीजिए ये वाला। तो देखिए जैसे हम सेलेक्ट किए यहाँ पे, आपका देखिए यहाँ पे ये बन चुका है कप का हैंडल, देख रहे हैं। अब बेस पॉइंट अगर हम चेंज करते हैं तो देखिए उस केस में क्या होता है, देखिए इसको कंट्रोल जेड करते हैं। इस बार बेस पॉइंट हम लोग चेंज कर देते हैं। सपोज देखिए स्वीप लेते हैं, ठीक है, ऑब्जेक्ट टू स्वीप, एंटर मारते हैं और बेस पॉइंट इस बार जो है थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे, ठीक है, ये देते हैं और पाथ ये सेलेक्ट कर लेते हैं। देखिए तो अभी थोड़ा सा चेंज हो गया। तो ये हो गया आपका कप का पोर्शन बन गया, ठीक है। अब हमको देखना है इसका थिकनेस प्रोवाइड करना है। तो थिकनेस तो हम लोग आगे लेक्चर में पढ़ेंगे ऐसे, लेकिन हम लोग यहाँ पे दे देते हैं थिकनेस, ये वाला सेलेक्ट करते हैं थिकनेस, और ये पूरा कप को सेलेक्ट कर लेते हैं, राइट क्लिक मारते हैं। अब यहाँ वैल्यू दे देते हैं इसका जीरो पॉइंट फाइव। देखिए थोड़ा सा और कम कर लेते हैं, एक मिनट, जीरो पॉइंट थ्री कर लेते हैं। कप का थिकनेस आपका देखिए प्रोवाइड हो चुका है। अब इसका व्यू देखते हैं हम लोग यहाँ पे। देखिए दोस्तों, देखिए है ना, तो ये आपका कप आपका बन चुका है दोस्तों। तो होप ये तीनों जो आपको स्वीप और Revolve Command है ये यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा। देखिए इसका फ्रंट व्यू लेते हैं।
ठीक है, इसको अगर आपको चेंजेस करना है, ठीक है, यहाँ पे कुछ भी, तो आप इसको बढ़ा घटा सकते हैं, जो भी आपको मूव करना है। एक मिनट, ठीक है, इसको ज़रूरत नहीं चेंजेस करने का। चलिए ठीक है, ये आपका कप बन चुका है दोस्तों। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में जब मिलेंगे तो उसमें फिर से स्वेप और Revolve Command का एक एप्लीकेशंस को देखेंगे दोस्तों। और अगर आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ने के लिए दोस्तों नीचे दिए गए Subscribe आइकन पर क्लिक करके Subscribe करें, ठीक है। धन्यवाद।